नमस्ते साधकों, आज के वीडियो में हम सीखेंगे मत्स्यासन और saral matsyasana, दोनों में क्या अंतर है, इन दोनों आसनों को करने की सरल विधि, राइट मेथड, और इसके लाभ क्या हैं, क्या सावधानियां हैं, इस विषय पर आज का ये वीडियो है। इसलिए आप में से जो साधक वास्तव में सीखना चाहते हैं तो जरूर देखें वीडियो को अंत तक। साथ में इस वीडियो को लगा के आप आसन कर सकते हैं। पहले मैं आपको सिखाऊंगा मत्स्यासन। जो लोग ये नहीं कर पाते हैं तो इस आसन का लाभ लेना है तो आपको फिर कौन सा आसन करना है, saral matsyasana, उसका क्या तरीका है वो आज मैं आपको सिखाने वाला हूं। चलिए शुरू करते हैं। इस आसन का यदि हम नियमित अभ्यास करते हैं तो शरीर भी बहुत हल्का बन जाता है। ऐसे ही योग सीखने के लिए सब्सक्राइब करें Arogya Guru चैनल। पहले हम मत्स्यासन का अभ्यास कर रहे हैं। दाहिने पैर को ऊपर रख लिया ऐसे, और इसके बाद बाएं पैर को भी हमने ऊपर चला लिया। मत्स्यासन करने के लिए हमने पद्मासन में बैठना है। पद्मासन में बैठने के बाद दोनों हाथों को हमने पीछे किया, ऐसे पीछे की ओर झुक गए। अब धीरे धीरे शरीर को पीछे की ओर झुकाते जाना है। इतना झुकाएं कि आपकी कोहनियां टच होने लगे इस तरीके से, और घुटनों को जमीन पर मिलाए रखना है। अब सिर पीछे कीजिए और झुकिए पीछे पीछे, सिर भी टच कर लेंगे। देखिए घुटनों को उठाना नहीं है। अब दोनों हाथों को ऊपर करें और सिर का अगला हिस्सा ऐसे मिल लगा लें, कंधे ऊपर हो जाएंगे। देखिए दोनों हाथों से दोनों पैर को इस तरीके से पंजों को पकड़ लेना है और कोहनियां देखिए कहाँ है, जमीन पर। दोनों हाथों से पैर के पंजे पकड़े हुए हैं, कोहनियां जमीन पर हैं, घुटने दोनों जमीन पर हैं, सिर का अगला हिस्सा जमीन को टच कर रहा है और कंधे ऊपर है। अब इसका खिंचाव गर्दन में, कंधों में और कमर में बहुत खिंचाव होगा, दोनों पैरों की मांसपेशियों में। अर्थात जब हम इस आसन में कुछ समय रुकेंगे तो पूरे शरीर की एक एक मांसपेशी को प्रभावित करने वाला आसन है। अब आप जितनी देर आसानी से इसमें रुक सकें, रुकना है, श्वासों को सामान्य चलने देना है।
और आसन से वापस आने के लिए दोनों हाथों को ऊपर किया, हाथों में दबाव देते हुए सिर को सीधा किया, कंधों को टिकाया, कोहनियों के सहारे उठे, फिर हथेलियों को दबाव देते हुए
इस तरीके से हम लोग आसानी से बैठेंगे।
और फिर देर तक पीछे झुकने का अभ्यास किया है तो कुछ देर के लिए आगे झुकने का भी अभ्यास करना आवश्यक होता है।
वापस
पैरों को खोल लेंगे। तो यदि हम इस आसन को कर पाते हैं तो रीढ़ की समस्या, सर्वाइकल पेन की समस्या, स्लिप डिस्क, साइटिका आदि की प्रॉब्लम आपको कभी नहीं होगी। और पाचन संस्थान के लिए भी हाथों के, पैरों के, कंधों की एक एक जगह की मांसपेशियों को सक्रियता प्रदान करने वाला आसन है। मस्तिष्क में भी रक्त के संचार को बढ़ाएगा। सावधानियां हैं, यदि आपको पहले से ही कमर में दर्द है, साइटिका है, स्लिप डिस्क है, हर्निया है तो बिल्कुल नहीं करना है, सर्वाइकल पेन है तो नहीं करना है, पेट में अल्सर है, कोई हृदय रोग है, आप ऑपरेशन हुआ हो तो ऐसे लोगों को तो इसको करना नहीं है। लोग स्वस्थ हैं, जो कर सकते हैं वो इस आसन को करें तो कुछ दिनों के अभ्यास के बाद आपको अनुभव होगा कि पूरा शरीर हल्का हो रहा है। यदि हम इस आसन को नहीं कर पाते, इसके लाभ से अगर हम वंचित रह रहे हैं तो हम कौन सा आसन कर रहे हैं? saral matsyasana कैसे करेंगे देखिए, इसमें हम लेट जाएंगे, ऐसे लेट गए, सीधा लेटेंगे ऐसे, पैर दोनों मिले हुए हैं, दोनों हथेलियां इस तरीके से रखनी है। अब हमने नीचे का हिस्सा तो ऐसा ही रहेगा, हमने केवल दोनों हथेलियों को ऊपर करना है और सिर को हमने ऐसे, ये देखिए कंधे उठा लिए, सिर का अगला हिस्सा यहां टच किया जमीन पर, और देखिए कि खिंचाव कहां आ रहा है, यहां गर्दन में, पीठ के हिस्से में भी। अब दोनों हाथों को इस तरीके से जमीन पर रख लेंगे। तो यह है saral matsyasana. तो इस आसन को यदि आप करते हैं तो यह थायराइड के लिए, सर्वाइकल पेन के लिए, पीठ के ऊपर हिस्से की मांसपेशियों की सक्रियता के लिए बहुत अच्छा है और मत्स्यासन का विकल्प है ये। कमर दर्द वाले भी इसको कर सकते हैं, सर्वाइकल पेन के लिए भी यदि बहुत अधिक नहीं है तो इसको कर सकते हैं। और वापस जाते समय दोनों हाथों को ऊपर करिए, सिर को सीधा करिए इस तरीके से, और वापस, और शवासन में विश्राम कुछ देर के लिए। फिर एक पैर को फोल्ड करना, करवट लिया, ऐसे हाथ को जमीन में टच किया, एक हाथ को आराम से उठ करके बैठिए।
saral matsyasana लगभग सभी लोग कर सकते हैं। कमर दर्द के लिए भी ठीक है। सर्वाइकल पेन यदि बहुत अधिक नहीं है तो बिल्कुल कर सकते हैं, नहीं तो सिर बहुत अधिक ही मोड़ेंगे। और जिनको अभी सीखना है मत्स्यासन, तो saral matsyasana से आरंभ कर सकते हैं। पद्मासन का अभ्यास करें, saral matsyasana का अभ्यास करें और उसके बाद आप मत्स्यासन का अभ्यास कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही। मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में। आप सभी के सुखद स्वास्थ्य की कामना है। ओम शांति।